Aaj ki es video में हम जानेंगे कि हम एम एस word का यूज़ करके passport size photo कैसे बना सकते हैं। एम एस word का यूज़ करके हम passport size photo बहुत आसानी से बना सकते हैं। मैं आपको आज की वीडियो में सिखाऊंगा कि आप एम एस word का इस्तेमाल करके passport size photo कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। मैंने यहाँ एम एस word ओपन कर लिया है और एक नया पेज ले लिया है। आपको इस पेज लेने के बाद क्या करना है, पेज लेआउट पे क्लिक करना है, मार्जिन पे क्लिक करके नैरो पे सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टेबल इंसर्ट करना है। टेबल पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट टेबल पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे चार कॉलम और तीन रो का टेबल लूँगा। तो तीन रो ले लेता हूँ और उसके बाद ओके पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं मेरा एक टेबल क्रिएट हो गया है जिसके अंदर चार रो हैं और चार कॉलम हैं और तीन रो हैं। अगर मुझे इसका साइज़ बढ़ाना है तो मुझे सिंपली क्या करना है, इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद लेआउट पे क्लिक करना है। लेआउट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे हाइट और विड्थ चेंज कर लेना है। मैं यहाँ हाइट ले लेता हूँ 4.5 सेंटीमीटर और यहाँ विड्थ ले लेता हूँ 3.5 सेंटीमीटर। आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं इंचेस में भी। इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली इस टैब के अंदर जाना है, word ऑप्शन पे क्लिक करना है। Word ऑप्शन के अंदर आपको एडवांस दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। स्क्रॉल करेंगे तो आपको डिस्प्ले दिखेगा। डिस्प्ले के अंदर इस पर क्लिक करके आप आसानी से यहाँ जो भी आपको लेना है, इंचेस लेना है तो इंचेस ले सकते हैं, मिलीमीटर लेना है मिलीमीटर्स ले सकते हैं। मैं यहाँ सेंटीमीटर रख रहा हूँ तो मैं सेंटीमीटर ही रखूँगा। अब यहाँ मेरा टेबल रिसाइज हो गया है। अब क्या करना है, मुझे सिंपली इसमें पिक्चर इंसर्ट करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, इंसर्ट टैब पे जाना है। पिक्चर पे क्लिक करके आपको जो भी पिक्चर इंसर्ट करना है उस पर क्लिक करके आप उस पिक्चर को इंसर्ट कर लेंगे। लेकिन जब आप इंसर्ट करेंगे तो वो पिक्चर का एक्चुअल साइज में आएगा। अब मुझे क्या करना है, इसका साइज रिसाइज करना है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, आराम से टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करूंगा। उसके अंदर आपको इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट मिलेगा, उस पर क्लिक करके इसका साइज मैं क्या कर लूँगा, रिसाइज कर लूँगा। इसका साइज मैं और रिसाइज कर लेता हूँ। यहाँ मैंने इसका साइज़ क्या कर लिया है, रिसाइज कर लिया। सिंपली अब मुझे क्या करना है, इसको क्रॉप करना है। तो क्रॉप वाले बटन पे क्लिक करके इसको मैं नीचे से क्रॉप कर लेता हूँ।
और साइड से भी इसको, लेफ़्ट साइड से भी और राइट साइड से भी इसको मैं थोड़ा थोड़ा क्रॉप कर लेता हूँ। क्रॉप करने के बाद इसको बीच में ले आता हूँ। अब ये मेरा क्रॉप हो गया है। आप सिंपली बाहर क्लिक करके फिर से पिक्चर पे क्लिक करना है और इसका साइज़ मुझे क्या करना है, आप बड़ा करना है। तो सिंपली कोने से पकड़ के मैं इसका साइज़ बड़ा कर लूँगा, नीचे से भी थोड़ा बड़ा करूँगा और थोड़ा सा ऊपर से भी इसको मैं बड़ा करूँगा। अभी यह साइज़ इसका बड़ा हो गया है, लेकिन आप थोड़ा सा इसको लेफ़्ट साइड से मुझे और छोटा करना होगा। तो सिंपली मैं लेफ़्ट साइड से इसको थोड़ा सा और छोटा कर लेता हूँ और आप एरो की का इस्तेमाल करके इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इसके अंदर आप बॉर्डर भी इंसर्ट करना चाहता हूँ, तो बॉर्डर के लिए आपको क्या करना है, सिंपली इस पिक्चर बॉर्डर पे क्लिक करना है। इसके अंदर आपको वेटेज मिलेगा, इस पर क्लिक करके आपको जितना बॉर्डर ऐड करना है उसी हिसाब से बॉर्डर आप ऐड कर सकते हैं। और एरो की का इस्तेमाल करके आप इस पिक्चर को left right up down set कर सकते हैं। इतना काम करने के बाद आपको बाहर क्लिक कर देना है और लेफ्ट एरो का क्लिक करके फिर से इसके अंदर आ जाना है। अब मुझे क्या करना है कि मेलिंग में जाना है, मेलिंग टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट मेल मर्ज पे क्लिक करेंगे। इसके अंदर आपको लेबल्स दिखेगा, उस लेबल्स पे क्लिक करना है और यहाँ आपको छेड़छाड़ नहीं करना, सिंपली आपको ओके करना है, फिर से ओके करना है। इतना करने के बाद आपके पास एक प्लेन ऐसा पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, कंट्रोल की के साथ जेड को प्रेस करना है। कंट्रोल जेड करेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है, अपडेट लेबल्स पे क्लिक करना है। आप जैसे अपडेट लेवल पे क्लिक करेंगे, यह ऑटोमेटिक आप देख सकते हैं passport size photo मेरा सारे रोज और कॉलम में आ जाएगा। तो बहुत आसानी से आप एम एस वर्ड का इस्तेमाल करके इस टाइप से passport size photo बना सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.